मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल Kcl Tutorials में और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका इस चैनल को एक लाख के क्लब पे पहुंचाने के लिए, और आपका प्यार आपके अनुराग के लिए बना रहता है और मैं भी आपके लिए हमेशा तत्पर हूँ किसी भी सेवा के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग microbiology unit number 4 start करेंगे। यूनिट नंबर 4 में दोस्तों बेसिकली जो है वो कॉन्सेप्ट है, थ्योरेटिकल पोर्शन है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ प्रैक्टिकल बैच चीज़ें नहीं है, इसलिए इसको बोर्ड पे समझाना it will take so more time, इसलिए मैं स्लाइड्स लेकर आया हूँ। और इसके chapter, दो chapter है बेसिकली इसमें। आ, पहला chapter जो है वो aseptic area and microbial control है और chapter नंबर 2 पे माइक्रोबायोलॉजिकल एसे है। तो दो लेक्चर में हम लोग Unit 4 को खत्म करेंगे। चलिए इसका chapter नंबर 1 स्टार्ट करते हैं, aseptic area and microbial control. ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले बात करते हैं कि what is the aseptic area. Aseptic area का मतलब क्या होता है? देखिए दोस्तों, आप इसको पूरे स्लाइड को बहुत ध्यान से सुनिएगा और स्लाइड आपके नोट्स के लिए और इसको एक्सप्लेन करते ही। Aseptic Area का मतलब क्या होता है दोस्तों कि किसी भी ऐसे, मान लीजिए आप जिस कमरे में अभी बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं, उस कमरे में क्या है, बहुत सारे माइक्रोब्स हैं, बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हैं और बहुत सारे ऐसे बैक्टीरिया वायरस हैं जो आपको दिखाई नहीं दे रहा है। अगर आप यहाँ पे कोई भी बहुत ज़्यादा हाइजीनिक वर्क करेंगे, जैसे कि आप ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट बनाएंगे, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट बनाएंगे, तो उसके कंटामिनेट होने के, ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो अगर किसी रूम में फ्यूमिगेशन करके, स्टरलाइज करके, डिसइंफेक्टेंट करके, कुछ भी करके अगर हम पूरे रूम को पूरी तरह से माइक्रोब्स को किल करके उसको माइक्रोब्स फ्री बना देते हैं, तो उस एरिया को स्टेराइल एरिया कहते हैं और उसी एरिया को हम लोग Aseptic Area भी कहते हैं। देखिए एसेप्टिक वर्ड भी देखो दोस्तों, दो वर्ड से मिलकर बना है, ए एंड सेप्टिक। ए का मतलब होता है एब्सेंस और सेप्टिक का मतलब होता है माइक्रोब्स या बैक्टीरिया वायरस। तो जो कमरा हमारा स्टरलाइज होने के बाद पूरी तरह से माइक्रोब्स और बैक्टीरिया से फ्री हो जाता है, उसी को हम लोग Aseptic Area कहते हैं। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। आगे बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे कि क्या कंटामिनेशन के सोर्सेज हैं, यानी कौन-कौन से ऐसे सोर्सेज आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा माइक्रो के पेपर में कि write down the sources of contamination. यानी किसी भी कमरे में जो गंदगी है, यानी मान लीजिए आप किसी फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, उस फैक्ट्री में अगर किसी कमरे के अंदर यहाँ प्रोडक्शन होना है, वहाँ क्या-क्या तरीके हैं कंटामिनेशन होने के, क्योंकि अगर आपको जब तक सोर्सेज ऑफ कंटामिनेशन नहीं पता है तब तक आप उस सोर्सेज को दूर कैसे करेंगे और रूम को क्लीन कैसे करेंगे, इसलिए आपको सोर्सेज पता होना जरूरी है। तो बेसिकली चार सोर्स होते हैं दोस्तों। This is the atmosphere, यानी जिस कमरे में आप हैं वहाँ का एटमॉस्फेयर कैसा है, वहाँ पे हवा, पानी, लाइट जो आ रही है वो कैसी है। दूसरा ऑपरेटर, यानी जो बंदा उस कमरे के अंदर उस फैक्ट्री में काम कर रहा है, उस मशीन पे जो काम कर रहा है, वो ऑपरेटर की स्थिति कैसी है, वो नहाया धोया है कि नहीं, साफ सुथरा है कि नहीं, कपड़े सही पहना है कि नहीं पहना है, ठीक है। रॉ मटेरियल, यानी जो मटेरियल आप यूज कर रहे हैं प्रोडक्ट बनाने के लिए, उसकी क्वालिटी कैसी है, उस पर माइक्रोब्स फ्री है कि नहीं है। And the last is the equipments, यानी जिस मशीन पे आप काम करेंगे अगर वो मशीन ही पहले से ख़राब है, हाइजीनिक नहीं है, तो इस पर भी माइक्रोब्स, यानी चार तरीके से हमारे हमारे किसी भी कमरे में Aseptic Area के अंदर कंटामिनेशन आ सकते हैं। तो चलिए बारी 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 देख लेते हैं। पहले बात करेंगे एटमॉस्फेयर की। तो एटमॉस्फेयर को पता है इसमें क्या होता है कि जो बेसिकली एयर है, दो प्रकार की हवा, एक तो हवा जो उस कमरे के अंदर आ रही है और दूसरी हवा जो उस कमरे के अंदर पहले से है। तो इस केस में क्या हो रहा है कि जो हवा बाहर से आ रही है उसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि हम फिल्टर्स यूज कर सकते हैं, HEPA filter, laminar air flow, ठीक है, कोई भी फिल्टर यूज कर सकते हैं, जिसकी उस फिल्टर के द्वारा हवा जब अंदर आएगी तो फिल्टर होकर आएगी। दूसरा जो इनसाइड एयर है वो लगातार सर्कुलेट होगी, और सर्कुलेट होके वो बाहर निकलती रहेगी और क्लीन होती रहेगी। इसके साथ साथ कुछ डैम्प एयर्स हैं, ठीक है, जैसे कि जो हवा कमरे के अंदर बहुत दिन से बंद है तो उसके अंदर हवा भरी होती है, उस हवा के अंदर भी क्या होती है, फंगस या कुछ माइक्रोब्स ग्रो करने लगते हैं, तो वो डैम्प एयर होती है, वो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रो कर सकती है। ये एटमॉस्फेयर में आपको बेसिकली हवा के बारे में देखना है। दूसरी बात करते हैं ऑपरेटर। भाई जो ऑपरेटर है उसने कपड़े कैसे पहने, उसकी स्किन क्या है, हेयर कैसे है, क्लॉथिंग क्या है। मान लीजिए वो कहीं मिट्टी विट्टी से आ रहा है और डायरेक्ट घुस गया फैक्ट्री के अंदर और काम करने लगा, उसको प्रॉपर क्लीन करके आना है। उसकी क्लॉथिंग कैसी है, उसका इम्प्रॉपर हाइजीनिक है, प्रॉपर सफाई नहीं किया उसने, उसने उसके शरीर में कट घाव लगे हैं, उसको फोड़ा फुंसी हुआ है, चोट लगी है, उसमें पट्टी वगैरह नहीं बांधा है सही से। वाउंड्स के अंदर भी आप जानते हैं माइक्रोब्स ग्रो बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं, वो फैक्ट्री पूरे फैक्ट्री में फैल सकता है। और कुछ नेजल पैसेज यानी कि उसको नाक के द्वारा उसने मास्क लगाया कि नहीं लगाया है, आ, इस केस में भी उसको हमको बेटर देखना होता है। बात करते हैं रॉ मटेरियल की। जो रॉ मटेरियल है भाई सबसे ज़्यादा अमाउंट में यही हाई प्रोपोर्शन में यही इफेक्ट करता है, क्योंकि रॉ मटेरियल अगर ख़राब है, और बेसिकली रॉ मटेरियल क्या होता है, वाटर, क्योंकि आप जो दवा बनाते हैं तो दोस्तों उसमें वाटर यूज़ करते हैं, वो वाटर बहुत ज़्यादा ही रिस्पॉन्सिबल होता है कंटामिनेशन को फैलाने के। क्यों? क्योंकि वाटर में माइक्रोब्स बहुत जल्दी ग्रो करते हैं। तो जो वाटर आप यूज़ कर रहे हो, पानी यूज़ कर रहे हो, वो प्रॉपर फिल्टर्ड है कि नहीं, ठीक है, उसका क्या क्वालिटी इंडेक्स है, वो सब भी देखा जाता है बेसिकली। अब बात करते हैं इक्विपमेंट्स की, तो इक्विपमेंट का सरफेस प्रॉपर साफ है कि नहीं, क्लीन है कि नहीं, एक्सटर्नल सरफेस कैसा है, इंटरनल सरफेस कैसा है, उसमें कोई पार्टिकल्स तो नहीं चिपके हुए हैं पहले, या कुछ माइक्रोब्स तो ग्रो नहीं कर रहे हैं, रस्टी यानी मुर्चा उर्चा तो नहीं लग गया है, जंग नहीं लग गया है, ये सब हम लोग उसमें देखते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं डिजाइनिंग ऑफ Aseptic Area, यानी जब भी आप किसी फैक्ट्री में देखिए, अगर आप कोई भी ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट के लिए schedule C and C one के ड्रग्स के लिए या पेरेंटल प्रोडक्ट के लिए अगर आप कोई भी फैक्ट्री बनाते हैं तो आपको एक Aseptic Area डिजाइन करना होगा। Aseptic Area मैंने आपको पहले बताया कि जहाँ पे माइक्रोब्स पूरी तरह से फ्री हो। तो Aseptic Area का एक डिज़ाइन का मतलब यह है दोस्तों कि इस तरह से डिजाइनिंग होनी चाहिए कि वहाँ पे क्रॉस कंटामिनेशन ना हो। जैसे एग्जांपल तौर पर मैं आपसे कहूँ कि आपको अपने किचन से अपने रूम में जाना है, स्टडी रूम में, बीच में एक आपका हॉल पड़ता है जिस हॉल में बार बार लोग गुजरते हैं, तो जो उस रूम में ज़्यादा लोग जो बार बार गुजरेंगे तो चांसेस ज़्यादा है कंटामिनेशन के। तो डिज़ाइनिंग आपको कुछ ऐसी करनी होती है दोस्तों ताकि लोगों के मूवमेंट कम से कम हो और काम ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो उसी हिसाब से डिज़ाइन करते हैं किसी कमरे को, जिसे डिज़ाइनिंग ऑफ Aseptic Area कहते हैं। मैं दिखा देता हूँ, देखिए आपके सामने पहले बात करता हूँ इसका क्या है, ठीक है। तो production of sterile products should be carried out in the clean environment. पहले बताया कि जो होना चाहिए वो क्लीन एनवायरनमेंट होना चाहिए, इसलिए वहाँ पे उसके एनवायरमेंटल क्वालिटी के माइक्रो डस्ट पार्टिकल की जो लिमिट होनी चाहिए वो कम से कम होनी चाहिए। अब इसमें जो लिमिट है इसको बेसिकली प्रोडक्शन एरिया को कितने कमरे होने चाहिए, किसी प्रोडक्शन एरिया में कितने कमरे होने चाहिए, किस सीक्वेंस में कमरे बने होने चाहिए, उसको कम से कम हम लोगों ने पांच भागों में बांट लिया है। एक होता है क्लीन अप एरिया, जहाँ पे आप बॉटल्स कंटेनर्स को वॉश करते हैं। दूसरा कंपाउंडिंग एरिया, जहाँ पे आप दवाओं को मिक्स करते हैं, आपस में बनाते हैं। तीसरा है Aseptic Area, जहाँ पे आप फिल करते हैं। Aseptic Area मतलब जहाँ पे फिल करते हैं, आपको मान लीजिए आई ड्रॉप आप बना रहे हैं तो आई ड्रॉप्स को अपने बॉटल्स के अंदर फिल करेंगे, फिलिंग करेंगे, वायल के अंदर आप ऑप्थेल्मिक सॉरी पेरेंटल प्रोडक्ट है उसको फिल करेंगे, तो वो Aseptic Area है। चौथा है क्वारंटाइन एरिया, यानी फिल करने के बाद जहाँ पे आप थोड़ी देर इसको स्टोर रखेंगे, जहाँ पे लोगों का आना जाना बिल्कुल ना हो, उसे क्वारंटाइन एरिया कहेंगे। बाकी क्वारंटाइन वर्ड से आप बहुत ही वाकिफ़ हो गए होंगे इस साल 2020 में।
ठीक है, अगला है पैकेजिंग या लेबलिंग एरिया। लास्ट में आप जहाँ पे पैकेजिंग और लेबलिंग करेंगे उस एरिया को हम लोग ये लास्ट, इसको कुल पाँच कमरे में हम डिवाइड कर सकते हैं। अब पांचों का सीक्वेंस देखो कैसा होना चाहिए। देखो ये स्ट्रक्चर आपको याद रखना है। सबसे पहले एक आपका इतना बड़ा कमरा है, इस कमरे में आप देखिए स्टार्टिंग में एक ऑफिस है और यहाँ पे आपका ब्लॉक रूम है। ऑफिस में क्या है कि कोई भी बंदा एंट्री करेगा वहाँ पे पूरा काम धाम वो ऑफिस से स्टार्ट करेगा और ऑफिस से ही वो एंट्री करेगा। स्टॉक रूम का है, स्टॉक रूम मतलब जो भी दवा आपके पास एक्स्ट्रा है, रॉ मटेरियल है, आप यहाँ पे स्टॉक करेंगे। अब ऑफिस से जो है वो एक गेट है, वो गेट कहाँ खुलता है, कंपाउंडिंग एरिया में। अब कंपाउंडिंग एरिया जो दोस्तों है, कंपाउंडिंग बता रहे हैं जहाँ पे दवाइयाँ को हम लोग बना के मिक्स करेंगे। फिर उसके आगे जाएंगे, कंपाउंडिंग एरिया से गेट खुलेगा किसके लिए, Aseptic Area के लिए, जहाँ पे आप फिलिंग करेंगे। Aseptic Area से आगे गेट आगे मूव करेगा क्वारंटाइन एरिया में, जहाँ पे उसको आप स्टोर करेंगे। और क्वारंटाइन एरिया के बाद से शिपिंग और शॉपिंग के लिए आप इसको गोदाम में रख सकते हैं। फिर वहाँ क्वालिटी कंट्रोल चेक होगा और फिर क्वारंटाइन से नीचे आइए तो पैकेजिंग, फिर स्टरलाइजेशन और क्लीनअप, ये सारे एरिया जो कॉम्बिनेशन है वो इस तरह से आपको रूम का सेटअप बनाना है। ये स्ट्रक्चर एग्जाम में एक बहुत बार पूछा गया है डायग्राम कि write the design of the flow diagram, the design of the aseptic room area. तो ये आपको स्ट्रक्चर याद करना है कि ये आप समझ लीजिए कि इस चैप्टर से एक फिक्स सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही पूछा जाता है Aseptic Area का रूम डिजाइन। और फिर उसके बारे में थोड़ा थोड़ा लिखना है, ठीक है। जैसे क्लीनअप सेक्शन में क्या होता है बताया यहाँ पे, क्लीनअप सेक्शन में क्या होना चाहिए कि जो आपके दीवार, उस कमरे की जो दीवार है, खिड़कियाँ हैं, सीलिंग है, छत है, वो पूरी तरह से कोटेड होना चाहिए, फिल्म कोटेड यानी पेंटिंग, उसकी प्लास्टिक पेंटिंग होनी चाहिए ताकि वहाँ पे पार्टिकल चिपके ना, धूल चिपके ना, माइक्रोब चिपके ना, ठीक है। उसके साथ साथ वहाँ पे हाई एफिशिएंसी का हेपा फिल्टर लगा होना चाहिए, जिसका 95% तक एयर को प्योर करता है, ठीक है। इसके साथ साथ क्या हुआ, अलग अलग प्रकार के और जो वो जो है आपका जो फिल्टर्स हैं वो हमेशा लगातार कंटिन्यूअली चेंज होते रहना चाहिए, ठीक है। बात करते हैं कंपाउंडिंग सेक्शन में, तो बता रहे हैं कि यहाँ पे क्या होता है, दवाओं को हम मिक्स करते हैं तो यहाँ पे हमेशा स्टेनलेस स्टील के कैबिनेट्स होने चाहिए और जो जिस बर्तन में आप इसको मिक्स करेंगे वो स्टेनलेस स्टील का होना चाहिए, क्योंकि अगर आप बाकी बर्तन लेते हैं उसमें लोहे वगैरह की या टीन वगैरह के उसमें जंग लगते हैं और उसमें बहुत ज़्यादा चांसेस है माइक्रोबियल लोड्स बढ़ने के, तो आपको स्टेनलेस स्टील के या कैबिनेट लेने हैं। उसके बाद Aseptic Area में, जैसे आप Aseptic Area में सब कुछ मेंटेन करते हैं स्टेराइल, बिल्कुल उसी तरह आपको यहाँ पर भी स्टेराइल को पूरी तरह से मेंटेन करना है, ठीक है। बात करते हैं अगला, हम लोग आगे बात करते हैं दोस्तों Aseptic Area की, जहाँ पे हम लोग फिलिंग करेंगे। तो इस एरिया में आपको पहले बताया है पूरी तरह से माइक्रोब्स फ्री होगा, स्टेराइल होगा, इसको डिसइंफेक्टेंट किया जाएगा, स्टेनलेस स्टील कंटेनर होंगे, कैबिनेट्स होंगे, सारे मशीन होंगे, मिक्सिंग और स्टोरेज के लिए जो है इक्विपमेंट्स हो वो भी एसेप्टिक होने चाहिए। कंपाउंड जो प्रिपरेशन होगा वो हमेशा उसको हम लोग Aseptic Area में ही उसको पाइपलाइन के द्वारा ट्रांसफर करेंगे, ऐसा नहीं कि बना के रख दिया और किसी और कमरे में जाकर उसको मिक्स कर रहे, नहीं, उसी एरिया में हम लोग उसको पाइपलाइन के द्वारा कनेक्ट करेंगे और उसको प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। क्वारंटाइन सिस्टम बताया गया यहाँ पर थोड़ी देर के लिए हम स्टोर करते हैं, थोड़ी देर के लिए, हमेशा के लिए स्टोर नहीं करते हैं। क्वारंटाइन एरिया में क्या होता है दोस्तों, जब हमने दवा बना लिया उसको थोड़ी देर के लिए रखा जाता है स्टेबल होने के लिए, ताकि स्टेबल होने के बाद आपको जो भी उसमें खराबी होनी होगी वो चौबीस घंटे के अंदर आ जाएगी। और अगर चौबीस घंटे तक वो स्टेबल है, अड़तालीस घंटे तक स्टेबल है, तो फिर उसको हम पैकिंग के लिए भेज सकते हैं। तो उतनी देर जो उसको रखा जाता है उसको क्वारंटाइन एरिया कहते हैं।
वो भी पूरी तरह से पर्टिकुलर मैटर से फ्री होना चाहिए, बैक्टीरिया वायरस से फ्री होना चाहिए और पूरी तरह से क्लीन होना चाहिए, ठीक है। अब हम बात करेंगे पैकेजिंग एंड लेबलिंग सेक्शन की, यानी कि जहाँ पे हम इस जो हमारा ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट्स है, एसेप्टिक प्रोडक्ट्स हैं, जहाँ पे इसकी पैकेजिंग और लेबलिंग होनी चाहिए, वहाँ पे जो होना एक बैच बाई बैच होना चाहिए। मतलब एक बैच अगर गया वो उसका लेबलिंग फिनिश हो गया तभी दूसरा बैच वहाँ पे जाना चाहिए, ठीक है। इसके साथ साथ वहाँ पैकेजिंग मशीन, वाइल लेबल्स, ठीक है, हमेशा प्रिंटिंग डिवाइसेज जो हो, जितनी भी चीज़ें हैं वहाँ पे पूरी तरह से क्लीन होना चाहिए। टाइम टू टाइम पे वहाँ पे लेबल प्रिंटेड होना चाहिए, ठीक है। केवल एक टाइम पे एक ही लेवल की लेबलिंग प्रिंटिंग होनी चाहिए, एक साथ कई काम हमको नहीं करना चाहिए। और जो पेरेंटल पैकिंग है वहाँ पे बहुत ही vital role in the production of sterile production. तो सबसे इंपॉर्टेंट आपको ध्यान कब देना है, जब आपके वहाँ उस सेक्शन में पैकेजिंग किसकी हो रही है, पेरेंटल प्रोडक्ट्स की, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान देनी है। बात करते हैं फ्लोर, वॉल्स एंड सीलिंग की। जो आपका Aseptic Area है दोस्तों, उसकी छत कैसी होनी चाहिए, उसकी दीवार कैसी होनी चाहिए, उसकी ज़मीन कैसी होनी चाहिए, ये चीज़ आपको बहुत ध्यान देना है। देखिए छत, दीवार और ज़मीन हमेशा ध्यान देना है, इतना सॉफ्ट और इतना चिकना रखना है पेंटिंग के साथ, टाइल्स के साथ, कि उस पर आप जब भी प्रॉपर वॉश करें, आप उसकी धुलाई करें, क्लीनिंग करें, तो वो पानी दीवार पे चिपके ना, आराम से पूरा पानी साफ हो जाए। उसके साथ साथ वो दीवार पे कोई भी पार्टिकल डस्ट चिपके ना, जो किनारे होते हैं दीवारों के, उस किनारों पे आपको हाइप्स बनाने हैं ताकि वहाँ पे जाले ना लग सके। तो ये सब आपको ध्यान देनी है। जैसे आपको दिखाएँ तो all clean surfaces include the floor, walls and ceiling must be smooth, easy to clean, ठीक है, आपको आसानी साफ हो जाए, डिसइंफेक्टेंट, आसानी से डिसइंफेक्टेंट कर सके, and to be constructed to minimise the microbial and particulate contamination. यानी इस तरह से बनाना है कि कम से कम माइक्रोबियल ग्रोथ वहाँ पर हो सके। अगला है flexing and non flexing types of material are used for the construction of floor, ठीक है। जो flexing and non flexing type के मटेरियल होते हैं फ्लोर बनाने के लिए, ठीक है, जो ज़मीन होती है वहाँ पे आपको टाइल्स वगैरह ऐसे रखना है जो ताकि मटेरियल जो बहुत स्लिपरी ना हो, ताकि आप गिर न जाएँ, अगर आप काम करते करते उसकी वॉशिंग करेंगे तो गिरे ना, ठीक है। फ्लेक्सिंग फ्लोर मटेरियल में क्या होता है, बेसिकली पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड का यूज़ किया जाता है, जो कि एक पॉलीमर है जिसको हम लोग ज़मीन पे लगा सकते हैं। और ठीक है, नॉन फ्लेक्सिंग मटेरियल जैसे हमारे क्या है, हार्ड इनऑर्गेनिक फिलर्स होते हैं, जैसे कि मैट्रिक्स मटेरियल्स होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं वॉल्स की, तो जो वॉल होने चाहिए वो non inflammable fire resistant material. ऐसा नहीं कि आपने दीवार को प्लास्टिक का बनवा दिया और छोटी सी आग लगी और पूरा का पूरा कमरा जल गया। दीवार ऐसा होना चाहिए जो मटेरियल है वो दीवार का वो नॉन इन्फ्लामेबल होना चाहिए, अज्वलनशील, जैसे कि हमारे स्टेनलेस स्टील है, स्टील है, ग्लासेस और एमेलरेट स्टील्स है। और जो ग्रीसली प्लास्टर हो, जनरली प्लास्टर होने चाहिए वो very damage to the infect, ठीक है। वो जनरली प्लास्टर जो होने चाहिए वो बहुत ही आसानी से डैमेज हो जाए, जब चाहे उसको आप तोड़ के फिर से रिपेयर कर सकें। और रिडक्शन फंगल ग्रोथ के लिए एक से आठ परसेंट हाइड्रोक्लोरोक्विन और पेंटाक्लोरोक्विनॉल, इन सब के जो होता है पेंट में मिलाया जाता है। जब भी आप पेंट करेंगे इस कमरे को, तो जो घर में पेंट होता है उस पेंट से थोड़ा सा अलग पेंट क्या है जिसमें हम लोग हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विनोन और पेंटाक्लोरोफिनॉल के मिक्सर को मिलाते हैं ताकि इसमें माइक्रोब्स ग्रो ना करे।
ठीक है। एपॉक्सी रेजिन बेसिकली यूज़ करते हैं पेंट के लिए, या पॉलीयूरेथेन पेंट्स यूज़ करते हैं। इसमें क्या होता है कि जो दीवार में दरारें आ जाती हैं, बाद में छीलन आ जाता है, वो सब चीज़ें नहीं आती हैं, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। सीलिंग जो होनी चाहिए वो हमारा माइक्रोबियल कंटामिनेशन को रोकने के लिए एक सीलिंग होना चाहिए प्रॉपर, और वहाँ पे सरफेस जो है वो भी कपबोर्ड, ड्रावर, सेल्फ्स, इक्विपमेंट, ये सब भी हमारे कम से कम, जितना कम से कम एक्स्ट्रा इक्विपमेंट होंगे उतना ज़्यादा हमारे पास सेफ्टी उसकी ज़्यादा रहेगी। आप बात करते हैं कि इसके जिस कमरे में Aseptic Area में जो हम डिज़ाइन कर रहे हैं तो उसमें डोर, विंडोज़ और सर्विसेज कैसे होनी चाहिए, यानी काम कैसे करें हम लोग, कम से कम मूवमेंट कैसे हो, खिड़की दरवाजे कैसे होने चाहिए। देखिए तो बात करते हैं जो डोर्स और विंडो होने चाहिए दोस्तों, वो हमेशा दीवार से चिपके हुए होने चाहिए, दीवार से बाहर नहीं होने चाहिए, ठीक है। और खिड़की जो होनी चाहिए वो हमेशा इस तरह से होना चाहिए कि वो बेसिकली लाइट के लिए बनाई जाए, ना कि वेंटिलेशन के लिए, यानी खिड़की से हवा आने का उपयोग ना करो, क्योंकि हवा आएगा तो माइक्रोब्स भी आएंगे। वो हमेशा हवा कमरे के अंदर फिल्टर के द्वारा ही आना चाहिए। खिड़की इस तरह से बनाई जाएगी ताकि कमरे के अंदर जो लाइटिंग है वो प्रॉपर हो सके, यानी कि आप खिड़की पे आपको पूरा कांच लगा के ढक देना है उसको, ठीक है। विंडोज़ कभी भी खुलने नहीं चाहिए कि आपने खोल दिया, हवा आने लगी और पूरा हवा अंदर आया, पूरा पूरा बैक्टीरिया खराब हो गया, पूरा का पूरा Aseptic Area खराब हो गया। तो Windows should be non openable, कभी भी खुलना नहीं चाहिए, अगर विंडोज़ में खिड़की शीशे से पूरी तरह से पैक्ड होना चाहिए। Doors should be held fitted by the maintaining the positive pressure airflow at closing. Doors must be limited in the number. पहली बात तो जो दरवाजे हैं वो कम से कम होने चाहिए, संख्या कम से कम होनी चाहिए, एक दरवाज़ा मैक्सिमम, दो दरवाज़ा। और दरवाजे ऐसे होने चाहिए कि उसमें आपको जो आ, अपने से प्रेशर से एक बार गलती से खुल भी जाए, अगर कोई खोल के चला गया, बंद करना भूल गया, तो ऑटोमेटिक वो प्रेशर से बंद हो जाए। आप देखते हैं दरवाजे आजकल ऐसे ही आते हैं, मॉल्स वगैरह में आप घूमने गए होंगे, ठीक है। जितने भी पाइप पास हो रहे हैं दीवार से, जो रूम है वो पूरी तरह से सील्ड होने चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई भी पाइप अगर कमरे से बिजली का पाइप गया है, नल का पाइप गया है, गैस का पाइप गया है, तो वो बाहर से लगा, एक्चुअली वो दीवार के अंदर से होना चाहिए ताकि आपको दिखाई न दे। जो गैस सिलेंडर है, गैस वो है, ये भी हमारा, ये हमेशा एरिया के बाहर होने चाहिए। अभी सिलेंडर वगैरह कमरे के अंदर नहीं रखना है, बाहर रखना और बाहर से पाइपलाइन का कनेक्शन देना है अंदर के लिए, ठीक है, ये चीज़ ध्यान देना। बाकी सिंक्स है, ड्रेन्स है, पानी के लिए जो है वो भी पूरी तरह से बीच बीच में साफ होते रहना चाहिए, ठीक है। लाइट सोर्स की बात करें तो जो लाइट सोर्स है Clean Room का, वो हमेशा छत से सटा होना चाहिए। यानी नीचे बल्ब लगा है, अब बल्ब ऊपर आपने एलईडी लगा दिया, ट्यूबलाइट लगा दिया, उस पर मिट्टी जम रहा है, नहीं, वो हमेशा आपके सीलिंग छत से दब, आपने कभी मॉल वगैरह में गए होंगे तो आप देखते हैं छत से सटा हुआ जो होता है वो सीलिंग लाइट्स होती है, वो प्रॉपर इल्यूमिनेशन होता है वहाँ पे। और फालतू के स्विचेस, लाइटिंग स्विचेस, पंखे, फैन स्विचेस, ये कमरे में आपको नहीं रखने हैं, सारे स्विचेस आपको बाहर से कंट्रोल करने हैं, क्योंकि अंदर जितनी चीज़ें होंगी उतना ज़्यादा कंटामिनेशन चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है दोस्तों। ये तो हो गया हमारा क्लीन एरिया रूम डिज़ाइन का पूरा का पूरा डिजाइनिंग। इतना आपको लिखना है, आपसे लॉन्ग क्वेश्चन पूछेगा जितना मैंने आपको बताया उसको पूरे कंपोनेंट, ठीक है, बाकी क्या क्या होना है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक। टॉपिक हमारा है पर्सनल एंड प्रोटेक्टिव क्लॉथिंग। अगर कोई व्यक्ति Aseptic Area में काम कर रहा है तो उसको खुद पे क्या सावधानी देती है, कैसे करना, और अपने कपड़े पे उसको क्या सावधानी, कपड़ा उसे कैसा पहनना है, किस तरह का पहन के जाना है, ठीक है। पूरी जैसे आजकल आपने कोरोना में देखा था लोग पीपी किट पहनते थे पूरी तरह से कवर्ड, बिल्कुल जी हाँ, जो प्रोडक्शन में काम करते हैं ऑप्थेल्मिक में, Aseptic Area में, वो बिल्कुल इसी तरह से कवर्ड कपड़े को ही पहनते हैं।
ठीक है, तो क्या होना चाहिए कि the main source of contamination of clean areas arise from the skin scales which are the release in the operator. ठीक है, जो स्किन पे यानी बालों से जो स्केल से निकल रहे हैं उसको आपको अवॉइड करना है। Personnel selected for the work for the parenteral products must be neat and reliable. ऐसा व्यक्ति आप चुनिए इस काम के लिए जो साफ सुथरा हो, ऐसा ना हो कि भाई नहाता ही नहीं, ठंडी आ गई तो बारह बारह दिन नहा ही नहीं रहा है, दस दस दिन नहा ही नहीं रहा है, उधर मलिच्छ ना हो, पर थोड़ा सा साफ सुथरा हो और रिलायबल, भरोसेमंद हो आपसे। ठीक है, the should be in the good health, free from the dermatological conditions, night increase the microbial. ठीक है, ध्यान देना है कि उसके साथ कोई स्किन प्रॉब्लम नहीं है, कोई उसको इन्फेक्शन नहीं है और उसके साथ साथ उसका स्वास्थ्य ठीक है। ऐसा नहीं टीबी का मरीज है, खांस रहा है अंदर जाके तो वो बीमार ख़राब कर सकता है सारा का सारा। Operator bone borne contamination can be control by limiting the numbers operator. आपको उस एरिया में कम से कम लोगों का ऑपरेटर रखना है। ऐसा नहीं एक काम जो काम एक दो लोग से हो सकता है उसके लिए दस लोग जरूरत नहीं लगाने की, क्योंकि कम से कम ऑपरेटर रहेंगे तो कंटामिनेशन चांसेस कम से कम होगा। All personnel should be trained for G M P and aseptic technique. जितने भी पर्सन व्यक्ति वहाँ पे काम कर रहे हैं, चाहे वो ऑपरेटर हो, चाहे वो मजदूर हो, चाहे वो केमिस्ट हो, सबको जीएमपी और Aseptic Area concept के हिसाब से अब पहले से ट्रेनिंग दी जाती है कि वो पूरी तरह से चीज़ों को समझें। ठीक है, the operator should wear the sterile products, clothing include head cover. देखिए क्या क्या पहनना है उसको, हेड कवर जो सर पे ताकि बाल बाहर ना गिरे। ठीक है, पाउडर फ्री रबर्स, रबर में पाउडर नहीं होगी, पाउडर झलता रहता है। आपको ग्लव्स पहनने हैं, प्लास्टिक ग्लव्स पहनने हैं, और नार फाइबर सेटिंग फ्रेश मास्क यूज़ करना है, और फुटवियर, जूते में जो आपको वो होता है ना, उसको बोलते हैं जो कवर होता है फुट कवर, वो पहनना है। ठीक है, ये सब बाकी आपने मैं आपको पिक्चर भी दिखाता हूँ थोड़ी देर में। और सारे के सारे जो क्लाथ है वो प्रोटेक्टिव होने चाहिए ताकि कंटामिनेशन को बिल्कुल हम रोक सके। तो all protective clothing must be sterile by the moist sterilization और इथाइलिन ऑक्साइड स्टेरिलाइजेशन, यानी इन सभी कपड़ों को पहनने से पहले भी आपको स्टेरिलाइज करना है। इसको हम मॉइस्ट मॉइस्ट हीट स्टेरिलाइजेशन या ऑटोक्लेव या हम इथाइलिन ऑक्साइड स्टेरिलाइजेशन के द्वारा कर सकते हैं। ठीक है, चलिए देख लेते हैं कपड़े कैसे पे दिख, आप दिख रहा है कपड़ा, पैर में आपको दिख रहा है शू कवर दिख रहा है, पैंट दिख रहे हैं, ग्लव्स दिख रहे हैं प्लास्टिक के, मास्क दिख रहे हैं, हेड कवर दिख रहा है। ये सारा का सारा इस तरह से कवर करके ही कोई ऑपरेटर फैक्ट्री के अंदर जा करके वो काम कर। <coughs> चलिए दोस्तों बात करते हैं क्लीनिंग एंड डिसइंफेक्शन की। अब हम कमरे की सफाई कैसे करेंगे। डिसइंफेक्शन मतलब होता है कि आप नॉन लिविंग सरफेस पे जब भी हम स्टेरिलाइज करते हैं उसको हम लोग डिसइंफेक्शन कहते हैं। तो डिसइंफेक्शन यानी डिसइंफेक्टेंट और क्लीनिंग कैसे हम लोग करेंगे, तो क्लीनिंग डिसइंफेक्टेंट प्रोसेस होता है वो हमेशा माइक्रोब्स और पर्टिकुलर मैटर कंटामिनेशन को रिमूव करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें जो क्लीनिंग एजेंट हमेशा यूज़ करते हैं वो क्या होता है, एल्कलाइनिंग डिटर्जेंट्स होते हैं, नॉन आयनिक और आयनिक सर्फेक्टेंट का इस्तेमाल किया जाता है डिसइंफेक्शन के लिए। ठीक है, तो डिफरेंट टाइप ऑफ डिसइंफेक्टेंट को हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, जैसे कि माइक्रोब्स को ग्रो कर रोकने के लिए, जैसे क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड है, सोडियम हाइड्रो, ये इसका एग्जांपल जरूर याद कर लेना दोस्तों, सोडियम हाइपोक्लोराइड है, एथेनॉल है, फॉर्मेल्डिहाइड है, सोल्यूशंस है, इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ साथ सेट्रीमाइड और क्लोरहेक्सिडिन सेवेंटी परसेंट अल्कोहल, ये बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है स्किन को डिसइंफेक्टेंट करने के लिए किसी भी वर्कर को जब वो काम करने जा रहा है। ठीक है, बात करते हैं एयर सप्लाई की। जो कंपनी फैक्ट्री के अंदर जो हवा आ रही है वो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि हवा के साथ ही माइक्रोब सबसे ज़्यादा आते हैं। तो बाहर से आने वाली हवा के लिए आपको क्या करना है, फिल्टर्स का यूज़ करना है। एयर सप्लाई कैसे होनी चाहिए उस फिल्टर की हम बात करेंगे।
ठीक है, तो बेसिकली इसमें हम लोग हेपा फिल्टर यूज़ करते हैं, high efficiency particulate air filter. अब आपसे इस चैप्टर में क्वेश्चन कैसे पूछेगा, इस चैप्टर में पूछेगा write about the HEPA filter. HEPA filter पे एक नोट लिखिए, उसका डायग्राम बनाइए, उसका स्ट्रक्चर बनाइए या फिल्टर्स के बारे में डिस्कस कीजिए। तो आपको यही लिखना है कि हेपा फिल्टर जो होता है वो एक बहुत ही ज़्यादा माइन्यूट पार्टिकल साइज को ही अंदर जाने देता है और वो उसको रोक के रखता है। हाई एफिशिएंसी नाम से लग रहा है कि बहुत ज़्यादा इसकी एफिशिएंसी होती है और सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, हेपा फिल्टर जो होते हैं ये बेसिकली कई प्रकार के होते हैं। इसका डिजाइनिंग जो है वो वर्टिकल भी हो सकता है, यानी वो लंबे वाले आते हैं खड़े खड़े, और हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है जो चौड़े वाले बेड़े वाले आते हैं, लंबाई जिसकी कम होती है, लेमिनार एयर फ्लो के बेंच के हिसाब से आता है। ठीक है, और इसकी जो वेलोसिटी होती है, देखो हेपा फिल्टर पे क्वेश्चन जरूर आता है एग्जाम पे, ध्यान देना, इसलिए इस टॉपिक को बहुत ध्यान से समझिएगा और नोट्स भी बना लीजिएगा। ठीक है, बात करते हैं जो एयर वेलोसिटी होती है हेपा फिल्टर की, वो करीब zero point four five four mile per second होती है और करीब 90 टू 90 ट्वेंटी फीट जो होता है वो पर मिनट इसका मूवमेंट होता है एयर का। ठीक है, ये क्या करता है, जो डाई ऑक्टिल पैथेली डीओपी पार्टिकल्स होते हैं 0.3 माइक्रोमीटर साइज से उससे छोटे, इनको वो वहाँ से रिमूव कर देता है एयर के साथ। आगे बात करते हैं, ये 99.97% तक एयर को पूरी तरह से प्योर कर देता है, इसलिए इसका नाम हाई एफिशिएंसी है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा 99.9 यानी 0.03% चांसेस है कंटामिनेशन होने के। ठीक है, इसमें क्या होता है कि करीब जो एयर का क्लास है वो 100 क्लास होता है और जिसको ये 6 से 12 महीने में हमेशा इसको बदलते रहना चाहिए, सर्टिफाइड करने रहना चाहिए। ठीक है, बाकी इसमें settle plates, microbial air supplier और बाई पार्टिकल कंटेनर, ये सब इसके अंदर इसमें होते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं जो लेमिनार फ्लो इक्विपमेंट है यानी कि हेयर फिल्टर है, वो दो प्रकार के हो सकते हैं, वर्टिकल लेमिनार फ्लो और हॉरिजॉन्टल। बताया था ना, खड़े वाले हैं तो वर्टिकल और चौड़े वाले हैं, बेड़े वाले हैं तो हॉरिजॉन्टल। तो बात कर लेते हैं स्ट्रक्चर। देखिए वर्टिकल का दोस्तों बहुत ध्यान से स्ट्रक्चर जरूर बना लीजिएगा। स्ट्रक्चर बहुत, जब भी एग्जाम में आपसे पूछेगा एयर लेमिनार एयर फ्लो या हेपा फिल्टर, आपको स्ट्रक्चर जरूर बनाना है। तो क्या होता है दोस्तों, एक बेंच की तरह होता है जिसके नीचे सरफेस होता है जहाँ पे आप काम कर सकते हैं। यहाँ से नीचे से एयर फ्लो होता है, ऊपर जो एयर इनलेट है, प्री रबर है, सप्लाई प्रीमियर है, और यहाँ से वो फिल्टर होकर बाहर निकलता है। ठीक है, इसी तरह से हॉरिजॉन्टल है, देखिए थोड़ा चौड़ा ज़्यादा है ये, यहाँ पे सेम चीज़ है, ऊपर से लाइट लगा होता है, यहाँ पे नीचे आप फर्नीचर पर काम करते हैं। ठीक है, बाकी सारे मशीन्स लगे हैं, फिल्टर लगे हैं जो कि एयर को पास करके आपको प्योर एयर आपको यहाँ पे देते हैं। स्ट्रक्चर जरूर आपको बनाना है कॉपी में, आपको याद करना है। उसके बाद करते हैं डायरेक्शन की। तो हॉरिजॉन्टल लेमिनार फ्लो में डायरेक्शन देखिए कैसे है, नीचे से ऊपर की ओर जाता है। देखिए हवा जो है नीचे से खींचता है मशीन और ऊपर से फिल्टर से देखिए यहाँ नीचे से हवा जा रही है और ये हवा ऊपर जो आपको हेपा फिल्टर लगा वहाँ से फिल्टर होकर के फिर जाती है आपके सरफेस की तरफ जहाँ पे आपको काम करना है। ठीक है, अब हम बात करेंगे एयर फ्लो का पैटर्न। जो हमारे फिल्टर लगे होते हैं उस फिल्टर में कमरे में एयर फ्लो का पैटर्न कैसा होता है, किस तरह से कमरे में हवा फैलती है, किस तरह से वो जगह पहुँचती है। तो बेसिकली जो होते हैं तीन तरीके से एयर फिल्टर में जो एयर फ्लो हो सकता है। पहला है यूनिडायरेक्शनल, जो एक दिशा में जाएगा और एक दिशा से निकल जाएगा। दूसरा है नॉन यूनिडायरेक्शनल, एक ही डायरेक्शन नहीं, कभी इधर से भी आ सकता है, उधर से भी आ सकता है, दो तीन तरफ से आ सकता है। एंड तीसरा है कंबाइंड, यानी कि ऊपर से भी आएगा, नीचे से भी आएगा, आगे पीछे से जाएगा और आपस में मिक्स हो जाएगा। तो इसको हम देख सकते हैं। देखिए स्ट्रक्चर है यूनिडायरेक्शनल फ्लो का, तो उसमें क्या देखिए एक हेपा फिल्टर लगा हुआ है, यहाँ पे यूनिट्स लगे हैं, ऊपर फैन लगा हुआ है, नीचे से हवा जो है बाहर निकल रही है, आउटलेट से आ रही है और फिल्टर्स होते हुए नीचे आ रही है। देखिए डायरेक्शन आप देखिए ऊपर से नीचे की ओर आई है, छत पे लगा हुआ है फिल्टर, नीचे से हवा खींच रहा है पाइप से और ऊपर से नीचे की ओर भेज रहा है, एक ही डायरेक्शन में हवा का मूवमेंट है। This is called unidirectional air flow. दूसरा देखिए नॉन डायरेक्शनल, इसमें क्या है, जो फैन है ऊपर लगा हुआ है, इसके साथ साथ ये आउटलेट में क्या है, हवा ऊपर से आने के बाद एक एकदम सीधा नहीं आ रही है, वो फैल रही है। जैसे आप देखते हैं जो फैन ऊपर छत पे लगे होते हैं वो हवा केवल बीचों बीच नहीं देते, वो पूरे कमरे में फैलती है। तो इसमें है नॉन यूनिडायरेक्शनल, मतलब सिंगल जाएगा तो नीचे, लेकिन जरूरी नहीं कि ऊपर एक ही डायरेक्शन को फॉलो करे, कई डायरेक्शन से दीवार से लड़ करके घूम करके वो कमरे में फैलेगा। This is non unidirectional flow and this is the combined. इसमें हवा नीचे से भी आ सकती है, ऊपर से भी आ सकती है, कई जगह पे फिल्टर्स लगे, फैंस लगे होते हैं और इस तरह से इसका इस्तेमाल होता है। ठीक है दोस्तों, स्ट्रक्चर जरूर देख लीजिएगा। आगे बात करते हैं कि हाँ, क्लीन एरिया क्लासिफिकेशन, ये एग्जाम में जरूर पूछेगा, ये टेबल आपको याद करना है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया। और आपके जितने भी एग्जाम होते हैं फार्मासिस्ट के, जीपैट के, ड्रग इंस्पेक्टर के, उसमें इस, इस टॉपिक से एक क्वेश्चन जरूर आता है कि आपको कितने ग्रेड में, कुल चार ग्रेड में डिवाइड किया गया है क्लीन एरिया को, grade A, grade B, grade C. यानी हम कह सकते हैं कि हमारा जो Aseptic Area है वो किस ग्रेड का है, ग्रेड ए है कि ग्रेड बी है, ग्रेड सी है, ग्रेड डी है। तो जो ग्रेड ए होता है उसमें जो पार्टिकल्स कितने होने चाहिए, जीरो पॉइंट जो फाइव माइक्रॉन के पार्टिकल वो करीब पैंतीस सौ बीस, ठीक है, कितने मैक्सिमम पार्टिकल जो है अलाउ है वहाँ पे, और फाइव माइक्रॉन के बीस, ठीक है। और ऑपरेशन एरिया में कहाँ पे होता है, जीरो पॉइंट फाइव माइक्रॉन और फिफ्टी पॉइंट फाइव माइक्रॉन। ये आप देख रहे हैं कि कितने पार्टिकुलर नंबर हैं। उसी तरह से grade B, grade C, grade D, जैसे जैसे ग्रेड बढ़ता जाएगा नंबर ऑफ पार्टिकल की संख्या बढ़ती जाएगी। उसमें जो एयर पार्टिकल्स हैं, फॉरेन पार्टिकल्स हैं, क्योंकि पूरी तरह से हम स्टरलाइज नहीं कर सकते, तो ये उसकी संख्या को डिनोट करता है। तो ये टेबल आप अपनी कॉपी में बना लीजिएगा, लिख लीजिएगा, आपको याद करने में आसानी होगी दोस्तों। आगे बात करते हैं कि test of clean aseptic area. हम जो हमारा पूरा का पूरा Aseptic Area है, हमने कहा भैया चलो ठीक है, हमको प्रोडक्शन करना है, और प्रोडक्शन करने से पहले हम क्या करेंगे, पूरे के पूरे एरिया को क्लीन करेंगे। तो हम कैसे मानेंगे कि हमारा एरिया क्लीन हो गया है, हमने जिस वर्कर को भेजा उसने प्रॉपर मन से काम किया है कि नहीं किया है। तो काम करने से पहले एक बार हम पूरे एरिया को टेस्टिंग करेंगे। प्रॉपर टेस्टिंग का मतलब है कि क्या वो प्रॉपर सफाई हुई है कि नहीं हुई। तो टेस्टिंग करने के दोस्तों दो तरीके, एक होता है कमीशनिंग टेस्ट, ठीक है, इस पर जो होता है कमीशनिंग टेस्ट है, और दूसरा है मॉनिटरिंग टेस्ट। मॉनिटरिंग टेस्ट में क्या होता है कि आप देखते हैं, निगरानी रखते हैं कैमरा के द्वारा, देख करके, इंस्पेक्ट करके। और कमीशन टेस्ट में क्या करते हैं कि आप अलग अलग क्वालिटीज़ को चेक करते हैं। तो कमीशनिंग टेस्ट में क्या है, फाइनल फिल्टर इंस्टॉलेशन टेस्ट है, इंडक्शन लीक टेस्ट है, फिल्टर एफिशिएंसी टेस्ट है, पार्टिकुलेट कॉन्टामिनेटिंग कंट्रोलिंग टेस्ट है, एयर प्रेशर टेस्ट है, टेम्परेचर ह्यूमिडिटी टेस्ट है, एयर फ्लो का टेस्ट है, नॉइज लेवल टेस्ट है, लाइटनिंग टेस्ट है <laughs> एंड माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्ट है। <coughs> सॉरी, थोड़ी सी तबीयत नासाज है, ठीक है। और मॉनिटरिंग टेस्ट, चलो थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं इस बारे में क्या होता है दोस्तों। एग्जाम में अगर ये अलग से क्वेश्चन पूछेगा, write the testing of the clean room aseptic area, ठीक है, तो इस तरह से आपको लिखना है। तो जो कमीशनिंग टेस्ट है तो उसमें उसमें बेसिकली क्या होता है, आप इसको देख सकते हैं कमीशनिंग टेस्ट में। आ, ये करीब British standard nine fifty two ninety five के हिसाब से ये पैरामीटर्स बनाए गए हैं। इसमें फाइनल फिल्टर इंस्टॉलेशन टेस्ट में क्या है कि जो आपने फिल्टर मीडिया, आपने फिल्टर यूज किया कि नहीं यूज किया, filter laminar air flow, HEPA filter, ये आपने वहाँ पे यूज़ किया कि नहीं, इसको चेक करना, उसका कनेक्शन चेक करना, वो प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। इंडक्शन लीक टेस्ट का मतलब क्या है कि यहाँ पे जितने भी पार्टिकल्स जो इसके अंदर घुस रहे हैं कमरे के अंदर, वो प्रॉपर उसका पार्टिकल साइज क्या है वो माइक्रोस्कोप से आपको उसको वेरीफाई करना है, चेक करना है।
ठीक है, आगे हम बात करते हैं आ, इसके फिल्टर डिफिशियंसी टेस्ट के। जो भी फिल्टर्स लगे हैं क्या वो प्रॉपर काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, उसको filter efficiency test, filter efficiency test कहते हैं उसको। पार्टिकुलेट का कंटामिनेशन कंट्रोल टेस्ट मतलब है कि जो भी पार्टिकल अंदर घुस रहे हैं कमरे में एयर के द्वारा, उसका क्या लेवल है, उसके पार्टिकल साइज क्या है, उसका रूम क्या है, उसको चेक करना। एयर प्रेशर टेस्ट मतलब एयर को चेक करना कि प्रॉपरली एयर का प्रेशर क्या है, किस प्रेशर से एयर जा रहा है। या आप मैनोमीटर का इस्तेमाल करके, अलग अलग मैनोमीटर का इस्तेमाल करके इसको टेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं टेम्परेचर ह्यूमिडिटी टेस्ट करना। ये तो आप पता है यहाँ पे आपके थर्मामीटर्स लगे होंगे और बाकी ह्यूमिडिफिकेशन के लिए आपको ह्यूमिडिफायर्स लगे होंगे जिसके द्वारा आप इसको चेक करेंगे। एयर फ्लो टेस्ट आप कर सकते हैं किस डायरेक्शन में, यूनि डायरेक्शनल है, मल्टी डायरेक्शनल है, देख सकते हैं। नॉइस लेवल आप टेस्ट कर सकते हैं मशीन के द्वारा, लाइटनिंग टेस्ट कर सकते हैं और माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्ट आप कर सकते हैं एसी के द्वारा। ठीक है, ये सारा कुछ आपको बस दो दो लाइन लिखना है क्योंकि आप पहले से सब कुछ जानते हैं। बात करेंगे हम लोग मॉनिटरिंग टेस्टिंग। मॉनिटरिंग के लिए क्या देखिए आप कैमरा वगैरह लगा है, एलईडी स्क्रीन्स लगी है, आप देख सकते हैं जो वर्कर अंदर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो जाकर बैठ गया है, झूठो झाड़ू उड़ू मार दिया, बोला हाँ हमने कर दिया, तो आप उसको कैमरा से निगरानी कर सकते हैं। इसको मॉनिटरिंग कहते हैं। मॉनिटरिंग टेस्ट के द्वारा भी आप उसकी टेस्टिंग को देख चेक कर चेक कर सकते हैं। तो ठीक है friends, thank you so much. ये था आपका chapter नंबर वन। बहुत जल्दी chapter नंबर टू लेकर आएंगे, माइक्रोबायोलॉजिकल एसे, और एक ही लेक्चर में इसको खत्म करेंगे और हम लोग Microbiology इस तरह से पूरी तरह से खत्म कर चुके होंगे, क्योंकि microbiology unit one two three four five, five पहले खत्म हो चुका है, वन टू थ्री खत्म हो चुका है, ये फोर लास्ट यूनिट था। और फिर आप लोग पढ़ते रहिए, आपको एग्जाम के लिए good luck. Thank you so much, take care, bye bye.